नमस्कार तो आज हम बहुत सारे इंडियन फिटबॉल की बाते करने वाले हैं और कुछ इसूस हैं उनको भी कवर करने वाले हैं तो स्टार्टिंग से बात करते हैं सबसे बहले हम बात करते हैं जो आल इंडिया फिटबॉल फेडरेसन की recent meeting हुई थी जिसमें उन्होंने अंडर 16 की scouting related कुछ बाते बताईए और blue cups किस तरह से होगा इसको पर उन्हें कुछ बताया तो हम उसको पर detail में थोड़ी सी चर्चा करते हैं फिर हम other resources उनको पर बात करेंगे तो हमारे जो youth players होते हैं उनको एक बहुत बड़ा सवाल होता है कि जो इंडिया अंडर 16 है उसमें हम कैसे खेले हैं कैसे पहुचे हैं उसके scouting कब उधी trails कब होते हैं तो ये अकसर उनका एक सवाल रता एक समस्या रहती है तभी All India Football Federation डिरेक्टल आपको मौका दे रहा है कि आप अपना टैलेंट दिखा सकते हैं और इंडिया अंडर 16 टीम में सेलेक्ट हो सकते हैं तो All India Football Federation ने पांच रीजन बनाये हैं North, South, East and North East, West और Central and North ऐसे पांच रीजन बनाये और उनमें पांच जगों पर वो ट्रेयल लेंगे अंडर 16 के बच्चों की और ऐसे हर रीजन में इंडिया अंडर 16 की टीम में सेलेक्ट किया जाएगा जो की अंडर 16 सेफ्स चेंपियोंसिप खिलने वाली हैं तो इसकी जो डेट से आपको बहुत जल्द पता चल जाएगी तो आप एकदम प्रिपेर रहीगा जो भी अंडर 16 के प्लेयर से बहुत जल्द आपके नजदी की ट्रेयल आने वाली डिरेक्टली इंडिया टीम की अब हम बात करते कि ब्लू कफ में किस तरह की स्ट्रेटेजी सूची ओल इंडिया फुटबल फेडरेशन ने कि कैसे बच्चों को डेवलप किया जाएगा तो उन्होंने डिफरेंट एज ग्रूप्स के किस तरह के कॉम्प इसमें और 15 जो रहेगा वो फुल साइज रहेगा इसमें 17 और चालीस मिनट का सब खिल जाएगा सके किस तरह की एज में कितना फुट्बल फेडरेशन का इस तरह कि नंबर्स खिल आना इसके उपर और इंडिया फुटबल फेडरेशन से ग्रासूट लेवल से फिर यूथ लेवल पर और उसके बाद सीनियर लेवल तक प्लेयर हमको अच्छे से डेवलाप होते पर दिखेंगे इसके बाद एक टेंप्रेरी फैसला भी लिया है आउल इंडिया फुटबाल फेडरस नहीं जैसे के अंडर 20 के भी कोई टूर्णामे इसके बाद थोड़ी सी बुरी बात भी करना चाहूँगा सबसे पहले देखिए इंडिया टीम में फिर से दो प्लेयर्स इंजाड हो गया लाचेनपा और सुरेस और देखिए ये दोनों एक की प्लेयर्स में से एक थे लाचेनपा बुलेंगे तो एकदम फॉर्म में चल र इसमाट सब वाला प्लेयर वह प्लेयर अभी वह बाहर हो गया तो यह जटका लगा इंडियान टीम को ठीक है तो अभी इंटर कॉंटिनेंटल कप कहीं है सेफ कप कहीं है इसमें थोड़ा सा मिट्फील्ड में मसला फिर से आपको देखने को मिल सकता है यह मैं अभी से बोल ट्रयायों ठीक है तो अभी यह दो प्लेयर आउट हो गाए गुरमीद को इन किया और किसी को इन करेंगे की नी करेंगे यह पता है निए ठीक है इसके बाद एक और गुरी ख़बार आ रही ही केरल से आपको पते कि गूकुलम केरला जो कलब है उनका जो ग्राउंड है कॉं हम केरला के उनर है उनका सीधा यह कहना है भाई हम आठ करोड़ रुपए खार्च करते हैं माई टीम के उपपर पूरे साल में ठीक है और अभी जो हमको गौवर्मेंट सपोर्ट नहीं कर रहे हैं स्टेडियम के लिए तो क्या करें हम मतलब वो तो यह बोल रहे हैं भाई फिर फुटबॉल के लिए है भाई बिल्कुल सही नहीं है अभी आपने देखा है लेकिन स्टार्टिंग में माना कर रहे थे टीक है बीच में आपने सुना था के इतना फुटबॉल होने के बाद कि गौवर्मेंट जो है वो खुला सपोर्ट नहीं दिल से यह दिखता है तो यह बहुत गलत बात है तो अभी इसके उपर कुछ सोचने चीवागा कि CM अगरा क्योंकि अभी हाली में आके जो IWL जीत रहा है, ILEAG जीता है और आपके स्टेट को और कंट्री को इंटरनेशनली रिप्रेसेंट करता है भाई गुकुलम केरला ऐसे क्लब का स्टेडियम नहीं देने की बात करते हो तो यह कितना सही है तो यह है Politics राजनिती in Sports चो बोलते हैं कि Sports से राजनिती निकाल दो फिर देखो इंडिया कहां जाता है कहां पहुंचता है यही बात है तो ऐसे छोटी-छोटी राजनिती करते हैं लोग है ना तो यह है मसला अब देखते है गुकुलम केरला को हां की गौर्मेंट किस तरह से सपोर्ट करती है I hope कि सपोर्ट करे विकाज मैंने चाहता कि गुकुलम केरला कि दूसरी जगे से खेले हैं ना फाल एक नाम गुकुलम केरला तो केरल सही खेले और वहीं EMS स्ट्रिडियम सही खेले दूसरी जगे क्यों जाना है ना कोई गलत तो उन्होंने किया निए अब हम बात करते सुझल छेतरी साब ने हाली में एक इंटर्यू दिया जिसमें उन्होंने कुछ बाते बोले हैं सबसे पहले तुन्होंने एसे काप के लिए बात बुली कि एशी अ तगड़ा, सीरिया, उजबेकिस्तान, उस्टिलिया, यह कोई हलकी पुल की टीम नहीं है, टफ टीम से टफ, तो इनके अगेंस्ट एक युनिट में है, यह सा युनाइटेड होके खिलना हमको, तो हम कुछ कर पाएंगे उन टीम के अगेंस्ट, तो यह सुनिल शेतरी चाहरे ह सपोर्ट करें, सिंबल सी बात है, तो हाला कि AC Cup के लिए काफी टाइम भी मिल रहा, काफी मैचे से मिल रहा हमारे इंडियन टीम को, I hope कि वो जो सोच रहे है कि एक युनिट बन पाएं, वो बन पाएं, because we also want that, है ना क्योंकि हम चाहते है कि हमारा कच्रान हो AC Cup में, हमारा एक शान दिखे, हमारा जंडा उचया दिखे, AC Cup में अच्छा प्रदरसन दिखे, तो I hope कि कुछ अच्छा करके दिखाएंगे काफी टाइम है, प्रप्रेशन के लिए, और सब कुछ अच्छे होगा, ऐसा लगता है मुझे भी, तो देखते हैं क्या होता है, और एक और चीज ब खेलने के लिए, ठीक है, तो इसके उपर सुनिल चेतरी साब ने पहली बार अपना पॉंट ओफ यू दिया है, कि देखी ये बहुत अच्छी बात है, अगर आपने बस्ट प्लेयर्स जो बहार रहता है, अगर उनको बुला के खिलाते है, तो इंप्रूमेंट के लिए आपके कंट्री के लोकल प्लेयर्स उनको ही बढ़ाना पड़ेगा, लेकिन कहीने कि इससे क्या होगा कि सौट टम में टीम जो है जल्दी से इंप्रूम हो जाएगी, जो कि कहीने कहीन, फुटबॉल की पॉपुलर्टी को इंक्रीस करेगी, तो बिल्कुल कह दिया है, सुनि झाल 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 झाल